नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel free education में। दोस्तों, सामान्य अध्ययन यानी कि Gk GS के जो मोस्ट इंपोर्टेंट 1000 क्वेश्चन की हमारी सीरीज चल रही है, इस क्वेश्चन सीरीज का ये आठवां पार्ट है। इससे पहले हम सात पार्ट अपलोड कर चुके हैं, तो यदि आपने हमारे पुराने वीडियो नहीं देखे तो इनको भी देख सकते हैं। और दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर में हमने जितने भी क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं, सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं और प्रीवियस कई एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। और इन क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में हल करेंगे, ताकि आपको याद करने की या फिर रटने की जरूरत ना पड़े। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, निर्वाचन आयुक्त को हटाया जा सकता है। तो दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो लेक्चर में लाया हूं, यदि आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो वीडियो को पॉज करके अपना आंसर लगाएं। इसके बाद मैं आंसर बताऊंगा और क्वेश्चन के रिलेशन में जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट बन सकते हैं सभी को समझाऊंगा। तो जो निर्वाचन आयुक्त होते हैं, इनको मुख्य निर्वाचन आयुक्त के परामर्श पर राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखिए, आपसे एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि निर्वाचन आयोग में कितने चुनाव आयुक्त होते हैं। तो निर्वाचन आयुक्त में तीन चुनाव आयुक्त होते हैं। कितने होते हैं? तीन होते हैं, जिसमें से एक होता है मुख्य चुनाव आयुक्त या फिर मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दो होते हैं अन्य चुनाव आयुक्त। ठीक है, इस प्रकार चुनाव आयुक्तों की संख्या कितनी होती है? तीन होती है। ठीक है, जो निर्वाचन आयोग है इसको चुनाव आयोग भी कहा जाता है, यानी कि इसको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। ठीक है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 को। कब? 25 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना हुई थी। और इसीलिए हर साल 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस यानी कि नेशनल वोटर्स डे मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 25 जनवरी को मनाया जाता है। और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो इसका हेडक्वार्टर है दिल्ली में। ठीक है, और एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त थे वो कौन थे? तो प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त थे, उनका नाम था सुकुमार सेन। ठीक है, क्या नाम था? सुकुमार सेन जो है उनका नाम था। तो ये नाम भी आपको याद रखना है। और दोस्तों, जितने भी मैं क्वेश्चन, जितने भी मैं एक्स्ट्रा फैक्ट बताता हूँ, सारे के सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट रहते हैं और ये फैक्ट अपने आप में एक क्वेश्चन डेवलप करते हैं। तो इन सभी फैक्टों को आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के तहत राज्यों में राज्यपाल को क्षमादान संबंधी शक्ति प्रदान की गई है? तो देखिए, राज्यों के राज्यपाल को क्षमादान संबंधी शक्ति प्रदान की गई है अनुच्छेद 161 के तहत। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। मैं आपको बता दूं, जो अनुच्छेद बहत्तर है इसमें राष्ट्रपति को क्षमादान संबंधी शक्ति प्रदान की गई है। किसको? राष्ट्रपति को। और जो राज्यों के राज्यपाल हैं इनको क्षमादान संबंधी शक्ति प्रदान करता है अनुच्छेद 161। लेकिन आपको याद रखना है, जो राज्यों के राज्यपाल हैं वो मृत्युदंड और सैन्य न्यायालय में क्षमादान शक्ति का प्रयोग नहीं कर सकते। ठीक है, कहाँ कहाँ? एक तो मृत्युदंड में और दूसरा जो है जो सैन्य न्यायालय होते हैं उनमें क्षमादान संबंधी शक्ति का प्रयोग नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये दो बातें भी आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक शासक था जिसने बौद्ध धर्म को कभी स्वीकार नहीं किया? ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जो समुद्रगुप्त है एक ऐसा शासक था जिसने कभी बौद्ध धर्म को स्वीकार नहीं किया। ये गुप्त वंश का शासक था, ठीक है। और देखिए जो समुद्रगुप्त है इसका एक उपनाम है, ये हमेशा पूछा जाता है, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो भारत का नेपोलियन कहा जाता है समुद्रगुप्त को, ठीक है। अच्छा, भारत का नेपोलियन तो कहा जाता है समुद्रगुप्त को, लेकिन एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि किसने समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा? तो एक इतिहासकार हैं, ठीक है, इनका नाम आपको याद रख लेना है या फिर आपको लिख लेना है। इनका नाम है विसेंट स्मिथ, ठीक है, विसेंट स्मिथ जो है इनका नाम है और ये एक इतिहासकार थे, इन्होंने ही समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के छोटे देशों को क्षेत्रफल के अनुसार बढ़ते क्रम में लिखें। तो देशों को क्षेत्रफल के अनुसार बढ़ते क्रम में लिखना है। तो देखिए हम देख लेते हैं, सबसे छोटा है वेटिकन सिटी, ठीक है, वेटिकन सिटी सबसे छोटा है। और इनके हम एरिया भी देख लेते हैं, इनका क्षेत्रफल कितना है। तो जो वेटिकन सिटी है उसका क्षेत्रफल है जीरो दशमलव चार चार वर्ग किलोमीटर, ठीक है, जीरो दशमलव चार चार वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। और उसके बाद दूसरे नंबर पर है मोनाको, तो मोनाको का क्षेत्रफल जो है ये है दो वर्ग किलोमीटर, कितना, दो वर्ग किलोमीटर। तीसरे नंबर पे आता है नेहरू, और नेहरू का एरिया कितना है तो 21 वर्ग किलोमीटर, ठीक है, 21 वर्ग किलोमीटर जो है ये नेहरू का एरिया है। और चौथे नंबर पे आता है तुवालू, ठीक है, इसका एरिया कितना है तो 26 वर्ग किलोमीटर इसका एरिया है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान तथा अफगानिस्तान के बीच में कौन सी रेखा है? तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में जो रेखा है उसका नाम है डूरंड रेखा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। जो डूरंड रेखा है इसका निर्धारण किसने किया था? तो मार्टिमर डूरंड, ठीक है, मार्टिमर डूरंड ने इसका निर्धारण किया था। कब किया था? तो 1886 में किया था। और हम बात करें यदि यहाँ पर मैकमोहन रेखा की, तो इसका निर्धारण किसने किया था? तो मैकमोहन ने ही किया था, हेनरी मैकमोहन इनका पूरा नाम था। और ये जो रेखा है ये भारत और चीन के बीच में स्थित है। किस किस के बीच में? भारत और चीन के बीच में ये रेखा स्थित है। और यदि हम बात करें यहाँ पर रेड क्लिफ रेखा की, तो इसका निर्धारण हुआ था 1947 में, ठीक है, 1947 में इसका निर्धारण हुआ था। और भारत पाकिस्तान सीमा के अध्यक्ष थे, इनका नाम था साइरिल रेड क्लिफ, ठीक है, इन्हीं के नाम पर इस रेखा का नाम पड़ा। क्या नाम था? साइरिल रेड क्लिफ इनका नाम था और इन्हीं ने जो है रेड क्लिफ रेखा का निर्धारण किया था। ये जो रेखा है ये भारत और पाकिस्तान के बीच में स्थित है, ठीक है, भारत और पाकिस्तान के बीच में स्थित है। रेड क्लिफ मतलब खतरे की घंटी, रेड जो है ये खतरे की घंटी होता है। तो इस प्रकार से हम याद रख सकते हैं भारत और पाकिस्तान के बीच में ये रेखा स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर छः क्वेश्चन है, निम्न में से भारतीय शेयर बाजार का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो भारतीय शेयर बाजार का जो मुख्यालय है ये मुंबई में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा।
भारतीय शेयर बाजार, इसको शॉर्ट में का, क्या कहा जाता है? तो इसको शॉर्ट में एन एस ई कहा जाता है, ठीक है। एन एस ई मतलब national stock exchange of India, Hindi में बोलते हैं भारतीय शेयर बाजार। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है। उन्नीस सौ बानवे में इसकी स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर मैं आपको बता चुका हूँ कहाँ पर है, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर साल नोबेल पुरस्कार का आयोजन कहाँ किया जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो नोबेल पुरस्कार का आयोजन किया जाता है स्टॉकहोम में। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। जो स्टॉकहोम है ये स्वीडन देश की राजधानी है, ठीक है। अच्छा, आपसे एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो शांति के क्षेत्र में, जो पीस के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है, इसका आयोजन कहाँ किया जाता है? तो इसका आयोजन किया जाता है ओस्लो में, ठीक है। और जो ओस्लो है ये क्या है? तो ये नॉर्वे देश की राजधानी है, ठीक है। और यदि हम बात कर लें यहाँ पर नोबेल पुरस्कार की, तो इसकी शुरुआत कब से हुई थी? 1901 से इसकी शुरुआत हुई थी। और जो नोबेल पुरस्कार है ये छह क्षेत्रों में दिया जाता है, साहित्य, भौतिकी, रसायन, चिकित्सा, शांति और अर्थशास्त्र। अच्छा, इसके पहले जो नोबेल पुरस्कार है ये पांच क्षेत्रों में दिया जाता था। कितने क्षेत्रों में दिया जाता था? पांच क्षेत्रों में दिया जाता था, लेकिन उन्नीस सौ अड़सठ से ये छह क्षेत्रों में दिया जाने लगा, ठीक है। उन्नीस सौ अड़सठ में ये अर्थशास्त्र में भी दिया जाने लगा। क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार कब से मिलने लगे, तो आपको लगाना है उन्नीस सौ अड़सठ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? तो जो दिलवाड़ा मंदिर है ये राजस्थान में स्थित है, ठीक है। एक्चुअल में ये जो दिलवाड़ा मंदिर है ये पांच मंदिरों का समूह है, ठीक है, जो कि राजस्थान के सिरोही ज़िले में है, ठीक है। राजस्थान के सिरोही ज़िले में एक जगह है, एक नगर है, उसका नाम है माउंट आबू नगर, ठीक है, माउंट आबू नगर, यहीं पे ये दिलवाड़ा मंदिर स्थित हैं। और ये जो दिलवाड़ा मंदिर है एक जैन मंदिर है, ठीक है, क्या है? जैन मंदिर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्थाएं और संघ बनाने का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो संस्थाएं और संघ बनाने का जो अधिकार है केवल नागरिकों के लिए गारंटीड स्वतंत्रता का अधिकार है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए एक अनुच्छेद है, ठीक है, अनुच्छेद कौन सा? तो अनुच्छेद उन्नीस बी, ठीक है, इसके तहत संस्थाएं और संघ बनाने का अधिकार केवल देश के नागरिकों को प्राप्त है, ठीक है। देखिए मैंने कहा है केवल देश के नागरिकों को, इसका मतलब ये है कि यदि आप भारत के नागरिक हैं तो आपको संस्थाएं और संघ बनाने का अधिकार है। यदि आप विदेश से आते हैं, ठीक है, यदि आप विदेश से आते हैं और भारत में निवास करने लगते हैं तो आपको संस्थाएं और संघ बनाने का अधिकार नहीं है। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश बाल्टिक देश नहीं है? तो देखिए हो सकता है दोस्तों आपको क्वेश्चन कठिन लग रहा होगा, लेकिन ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, ठीक है, और आने वाले एग्जाम में भी पूछा जाएगा।
तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, बाल्टिक देश जो है यहाँ पर बेलारूस नहीं है, तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। यदि हम बात करें बाल्टिक देशों की, तो बाल्टिक देशों की संख्या कितनी होती है? तीन होती है। ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं। बाल्टिक देशों की संख्या कितनी है? तीन है। कौन कौन से हैं? तो पहला है एस्टोनिया, दूसरा है लिथुआनिया और जो तीसरा है वो है लातविया। ठीक है, ये तीन देश जो हैं ये बाल्टिक देशों के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, और ये जो तीन देश हैं, ठीक है, ये पश्चिम और उत्तर में बाल्टिक सागर से घिरे हुए हैं और इसी के कारण इनको बाल्टिक देश कहा जाता है। इनकी संख्या कितनी है? इनकी संख्या है तीन। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में बीमा क्षेत्र यानी कि इंश्योरेंस सेक्टर किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? इकोनॉमी का क्या क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जो इंडिया में इंश्योरेंस सेक्टर है ये IRDA के द्वारा नियंत्रित किया जाता है, इसको शॉर्ट में एडा बोलते हैं। ठीक है, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। यदि हम बात करें एडा की तो इसका फुल फॉर्म क्या है? Insurance regulatory and development authority. इसको हिंदी में क्या बोलेंगे? भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1999 में इसकी स्थापना हुई थी। उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो इसका हेडक्वार्टर जो है ये हैदराबाद में स्थित है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा यानी कि एजुकेशन किस सूची के अंतर्गत आता है? तो दोस्तों जो एजुकेशन है ये समवर्ती सूची यानी कि कंकरेंट लिस्ट के अंतर्गत आता है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए जो एजुकेशन यानी कि शिक्षा है ये पहले राज्य सूची का विषय हुआ करती थी। ठीक है, जो एजुकेशन है ये पहले राज्य सूची का विषय था, लेकिन आपको याद रखना है बयालीसवां संविधान संशोधन होता है 1976 में, और बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के द्वारा जो शिक्षा है इसको राज्य सूची से हटाकर समवर्ती सूची में रख दिया गया। कहने का मतलब जो है कि जो अब एजुकेशन सिस्टम है ये जो है केंद्र और राज्य दोनों सरकारों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अब दोस्तों यहाँ पर बात हुई है समवर्ती सूची यानी कि कंकरेंट लिस्ट की। आपको पता है कि इस पर कानून कौन-कौन बना सकता है? तो इस पर कानून केंद्र और राज्य दोनों सरकारें इस पर कानून बना सकती हैं। ठीक है, और क्वेश्चन पूछा जाता है कि वर्तमान में समवर्ती जो सूची है इसमें विषयों की संख्या कितनी है? तो वर्तमान में समवर्ती सूची में विषयों की संख्या है बावन यानी कि 52, और इसमें पहले विषयों की संख्या कितनी हुआ करती थी? तो पहले इसमें सैंतालीस विषय थे। ठीक है, तो दोस्तों ये सारे फैक्ट पूछे जाते हैं और आपको पता है कि आप देख रहे हैं Free Education यूट्यूब चैनल, और Free Education यूट्यूब चैनल की एक विशेषता है कि आपको एक क्वेश्चन से अधिक फैक्ट बताते हैं और इम्पोर्टेंट फैक्ट बताते हैं जो कि आपकी आने वाले सभी एग्जाम में आपको हेल्पफुल होंगे। तो दोस्तों मैं आपसे केवल एक ही उम्मीद रखता हूं कि आप वीडियो को लाइक करेंगे और अपने अधिक से अधिक दोस्तों के साथ शेयर करेंगे ताकि जितने भी आपके दोस्त हैं वो सभी इस प्रकार से पढ़ सकें और इसका लाभ उठा सकें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसको भारत रत्न एवं निशान ए पाकिस्तान दोनों से सम्मानित किया गया? तो देखिए जो मोरारजी देसाई हैं, ठीक है, मोरारजी देसाई हैं, ये एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें भारत के सर्वोच्च सम्मान, भारत का सर्वोच्च सम्मान क्या है? भारत रत्न, एवं पाकिस्तान के सर्वोच्च सम्मान निशान ए पाकिस्तान दोनों से सम्मानित किया गया। ध्यान रखना, मोरारजी देसाई जो हैं अभी तक एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं, ठीक है। और जो मोरारजी देसाई हैं ये हमारे भारत के पूर्व प्रधानमंत्री हैं। तो ये कौन से नंबर के प्रधानमंत्री थे? ये चौथे नंबर के प्रधानमंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस हवा के प्रभाव से स्विट्जरलैंड में अंगूर जल्दी पक जाते हैं? ये क्वेश्चन प्रीवियस रेलवे का जो एनटीपीसी का एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था। तो देखिए स्विट्जरलैंड में अंगूर जल्दी पक जाते हैं फोन हवाओं के कारण, ठीक है, फोन हवाओं के प्रभाव से क्वेश्चन पूछा जाता है कि फोन हवाएं किस देश में पाई जाती हैं, तो स्विट्जरलैंड में ही पाई जाती हैं, ठीक है। और इसी के कारण जो स्विट्जरलैंड में अंगूर हैं वो जल्दी पक जाते हैं। अब यहाँ पर बात हुई है स्विट्जरलैंड की, तो जो स्विट्जरलैंड है इसकी कैपिटल क्या है? बर्न, ठीक है। स्विट्जरलैंड की राजधानी क्या है? बर्न इसकी राजधानी है। और जो स्विट्जरलैंड, जो स्विट्जरलैंड है इसकी जो करेंसी है उसका नाम है स्विस फ्रैंक। जो स्विस फ्रैंक है ये स्विट्जरलैंड की करेंसी है, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसार का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड किस देश का हिस्सा है? तो सबसे पहले तो आपसे क्वेश्चन यही पूछा जाएगा कि संसार का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, तो आप बोलेंगे ग्रीनलैंड। और जो ग्रीनलैंड द्वीप है ये किस देश का हिस्सा है? तो ये डेनमार्क देश का हिस्सा है। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और यदि हम बात करें कि ये जो ग्रीनलैंड है इसका एरिया कितना है, इसका क्षेत्रफल कितना है, तो इक्कीस लाख तीस हज़ार आठ सौ वर्ग किलोमीटर जो है इसका एरिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर के दरबार में फेमस चित्रकार कौन था? तो देखिए अकबर के दरबार में जो फेमस चित्रकार था उसका नाम था वसावन। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। बाकी जो टोडरमल, तानसेन और बीरबल हैं ये अकबर के नवरत्नों में से हैं, ठीक है। और मैं आपको बता दूं जो अकबर हैं इनके दरबार में तीन फेमस चित्रकार थे, तीनों के नाम आपको पता होना ज़रूरी है। तो पहले का नाम मैं आपको बता चुका हूँ क्या था, वसावन था। दूसरे का नाम क्या था, तो दूसरे का नाम था अब्दुल, ठीक है। दूसरे चित्रकार का क्या नाम था, अब्दुल था। और जो तीसरा चित्रकार था उसका नाम था दसवंत, ठीक है। दसवंत जो है तीसरे चित्रकार का नाम था। तो ये तीन चित्रकार जो थे ये अकबर के दरबार के चित्रकार थे और बहुत ही फेमस थे। तो तीनों के नाम आपको पता होना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर सत्रह क्वेश्चन है, अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो अंतिम मुगल बादशाह थे बहादुर शाह जफर। कौन थे? बहादुर शाह जफर थे, या फिर इनको बहादुर शाह द्वितीय भी कहा जाता है, ठीक है। बहादुर शाह द्वितीय भी इनको ही कहा जाता है, ठीक है। और हम बात करें यदि मुगल वंश की, तो मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? तो मुगल वंश की स्थापना की थी बाबर ने। कब की थी? 1526 ईस्वी में की थी। और अंतिम बादशाह जो थे वो थे बहादुर शाह सेकंड या फिर बहादुर शाह जफर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है पारिस्थितिकी यानी कि इकोलॉजी शब्द किसने दिया था? तो जो इकोलॉजी शब्द है ये दिया था हैकेल ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसने दिया था? हैकेल ने दिया था। और यदि हम बात करें कि जो पारिस्थितिकी तंत्र है यानी कि जो इकोसिस्टम है, ये शब्द किसने दिया था? तो इकोसिस्टम जो शब्द है ये दिया था टांसले ने, ठीक है। और यहाँ पर लिखा है एडवर्ड स्वेस, ठीक है। तो इन्होंने जैवमंडल यानी कि बायोस्फीयर शब्द दिया था, ठीक है। किसने? एडवर्ड स्वेस ने जैवमंडल यानी कि बायोस्फीयर शब्द दिया था। और जो लिंडमैन है, ठीक है, तो 10% ऊर्जा का जो नियम है ये किसने दिया था? ये लिंडमैन ने ही दिया था। तो दोस्तों यदि आप चाहें तो इस प्रकार से जो फैक्ट लिखे होते हैं तो उसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर 19 क्वेश्चन है, रूसी क्रांति का आरंभ किस शहर में हुआ था? तो जो रूसी क्रांति है इसका आरंभ हुआ था सेंट पीटर्सबर्ग शहर में। किस शहर में? सेंट पीटर्सबर्ग शहर में इसका आरंभ हुआ था। और जो रूसी क्रांति है इसका आरंभ कब हुआ था? तो इसका आरंभ हुआ था 1970 ईस्वी में, ठीक है। और जो रूसी क्रांति है इसको अक्टूबर क्रांति भी कहा जाता है, ठीक है। अक्टूबर क्रांति भी किसको कहा जाता है? रूसी क्रांति को ही कहा जाता है। और सेंट पीटर्सबर्ग एक शहर है, यहीं पर जो है इसकी शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपच्यून यानी कि वरुण ग्रह की खोज किसने की थी? तो नेपच्यून यानी कि वरुण ग्रह की खोज की थी जॉन गैली ने। कब की थी इन्होंने वरुण ग्रह की खोज? तो इन्होंने 1846 में वरुण ग्रह की खोज की थी। जो गैलीलियो हैं इनका सभी लोग जानते हैं कि इन्होंने टेलीस्कोप का निर्माण किया था। और जो केपलर हैं इन्होंने ग्रहों की गति के नियम दिए थे। इन्होंने ही बताया था कि जो हमारे ग्रह हैं वो किस प्रकार से गति करते हैं। और जो न्यूटन हैं इन्होंने गुरुत्वाकर्षण के नियम दिए थे, इन्होंने गुरुत्वाकर्षण के नियम दिए थे और गति के नियम भी दिए थे, ठीक है। तो इतने फैक्ट आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अरुण यानी कि यूरेनस ग्रह की खोज किसने की थी? तो ये भी पूछा जाता है। तो अरुण ग्रह की खोज की थी विलियम हर्शल ने। किसने की थी? विलियम हर्शल ने अरुण ग्रह की खोज की थी, ठीक है। और इन्होंने कब की थी? तो इन्होंने जो है 1781 में अरुण ग्रह की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर 22 क्वेश्चन है, इच्छा ही सब कष्टों का कारण है यानी कि desire is cause of suffering, इसका प्रचार करने वाला धर्म कौन सा है? तो देखिए इच्छा ही सभी कष्टों का कारण है, इसका प्रचार जो है बौद्ध धर्म करता था। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए बात हुई है बौद्ध धर्म की, तो बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन हैं? तो बौद्ध धर्म के संस्थापक हैं गौतम बुद्ध। और गौतम बुद्ध से कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो एक बार मेरे साथ रिवीजन कीजिए। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था? लुम्बिनी में, जो कि नेपाल में है। मृत्यु कहाँ पर हुई थी? कुशीनगर में। जो बुद्ध हैं इनके पिता का नाम क्या था? शुद्धोधन। बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ। माता का नाम क्या था? माया देवी। पत्नी का नाम क्या था? यशोधरा। पुत्र का नाम क्या था? राहुल। और इनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर हुई थी? बोध गया में। तो ये सारी चीज़ें आपको इस प्रकार से एक क्रम में याद होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस वीर भारतीय राजा का नाम बताइए जिसे सिकंदर ने झेलम नदी के तट पर पराजित कर दिया था। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो उस भारतीय राजा का नाम क्या था? पुरु या फिर राजा पोरस के नाम से भी इनको जाना जाता है। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और देखिए सिकंदर और राजा पोरस के बीच में ये युद्ध कहाँ पर हुआ था? तो ये झेलम नदी के तट पर हुआ था, इसलिए इस युद्ध को झेलम का युद्ध या फिर हाइड स्पेस का युद्ध कहा जाता है, ठीक है। और जो राजा पोरस हैं, यदि हम इनकी बात कर लें थोड़ी सी, तो जो राजा पोरस हैं इनका राज्य पंजाब में झेलम नदी नदी से लगाकर चिनाब नदी तक फैला हुआ था और इनकी वीरता से प्रभावित होकर सिकंदर ने इनका जीता हुआ राज्य वापस कर दिया था, ठीक है। सिकंदर ने इनका राज्य भी बाद में वापस कर दिया था इनकी वीरता से प्रभावित होकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में कितने देश स्थलरुद्ध यानी कि लैंड लॉक्ड हैं? तो लैंड लॉक्ड देशों की यदि संख्या पूछी जाए तो वो कितनी है? सैंतालीस है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। सबसे बड़ा लैंड लॉक्ड देश कौन सा है? क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है। तो सबसे बड़ा लैंड लॉक्ड देश है उसका नाम है कजाकिस्तान, ठीक है। क्या नाम है? कजाकिस्तान। और सबसे छोटा लैंड लॉक्ड देश कौन सा है? तो वेटिकन सिटी, ठीक है। जो वेटिकन सिटी है ये सबसे छोटा लैंड लॉक्ड देश है, ठीक है। तो ये एक्स्ट्रा फैक्ट भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Number 25 question, most important question है, वर्तमान भारत पुस्तक की रचयिता कौन है? तो वर्तमान भारत पुस्तक की रचयिता हैं स्वामी विवेकानंद। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। स्वामी विवेकानंद वर्तमान भारत पुस्तक है, इसके रचयिता हैं। और स्वामी विवेकानंद का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था 12 जनवरी को, ठीक है। 12 जनवरी को इनका जन्म हुआ था और 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, ठीक है। राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? 12 जनवरी को ही मनाया जाता है, इन्हीं के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में, ठीक है। और जो स्वामी विवेकानंद हैं इन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी, ठीक है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना यदि पूछी जाए किसने की थी, तो स्वामी विवेकानंद ने ही की थी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है, जो कि हम पूछते हैं हमारे प्रीवियस वीडियो से। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार की समानता का उल्लेख किया गया है? ये क्वेश्चन मैंने आपको डिटेल में बताया है, तो आप बताएं कितने प्रकार की समानता का उल्लेख किया गया है और वो समानताएं कौन-कौन सी हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा ईमानदारी से आप कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और क्या करना है आपको, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाना है, जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके, इसलिए आपको क्या कर लेना है, सब्सक्राइब कर लेना है चैनल को और बेल आइकन दबा लेना है। और दोस्तों जो मेरे पुराने वीडियो हैं इसी प्रकार से मैंने उनको डिटेल में समझाया है, तो आपको क्या करना है आप वो देख सकते हैं, ठीक है। कहाँ से देख सकते हैं, प्लेलिस्ट को जाके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगी।
और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर अभी आपको स्क्रीन पर तीन महत्वपूर्ण वीडियो दिख रहे होंगे, वहां से भी सारे इंपॉर्टेंट वीडियो को देख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।